kabuliwala. सहसा मेरी पांच वर्ष की लाडली बेटी मिनी अगड़म बगड़म का खेल छोड़कर खिड़की की तरफ भागी और जोर जोर से पुकारने लगी, काबुली वाले, ओ काबुली वाले। ज्यों ही काबुली वाले ने हंसकर मुंह फेरा और मेरे घर की तरफ आने लगा, वह घर के अंदर भाग गई। उसके मन में डर बैठा हुआ था कि kabuliwala बच्चों को पकड़कर अपनी बड़ी सी झोली में डाल लेता है। kabuliwala आकर मुस्कुराता हुआ मुझे सलाम करके खड़ा हो गया। मिनी की आवाज पर वह आया था, इसलिए मैंने उससे कुछ मेवे खरीदे। उसकी बातों से पता चला कि उसका नाम रहमत था। मिनी का डर दूर करने के विचार से मैंने उसे भीतर से बुलवा लिया। kabuliwala झोली के अंदर से कुछ सूखे मेवे निकालकर मिनी को देने लगा, पर वह किसी तरह भी उन्हें लेने को राजी नहीं हुई। दुगने डर से मेरे घुटने से सटकर मेरे पैरों से लिपट गई। इस घटना के कुछ बाद एक दिन मैं किसी आवश्यक कार्य से बाहर जा रहा था। देखा कि दरवाजे के बाहर बेंच पर बैठी हुई मिनी काबुली वाले से हंस हंस कर बातें कर रही थी। kabuliwala उसके पास बैठकर बड़े ध्यान से उसकी बकबक सुन रहा था। पिता के बाद शायद यह पहला व्यक्ति था जो इतने ध्यान से उसकी बकबक सुन रहा था। मिनी को उसने ढेर सारे मेवे दे रखे थे। मैंने रहमत को अठन्नी देते हुए कहा, आगे से इसे मेवा मत देना। धीरे धीरे kabuliwala लगभग प्रतिदिन आने लगा। अपनी मीठी मीठी बातों से और पिस्ता बादाम देकर उसने मिनी के नन्हे से दिल का विश्वास पा लिया था। वे आपस में दोस्त बन गए थे। दोनों में कुछ बंधी हुई बातें और हंसी मजाक चलते। रहमत मिनी से कहता, मिनी तुम क्या ससुराल कभी नहीं जाओगी? मिनी उलट कर पूछती, तुम ससुराल जाओगे क्या? रहमत घूंसा दिखाकर कहता, मैं तो ससुर को खूब मारूंगा। <laughs> और मिनी खूब हंसती। प्रतिवर्ष माघ के महीने में रहमत अपने देश चला जाता। इस वक्त वह अपना सारा समय उधार का रुपया वसूल करने में जुटा रहता, किंतु फिर भी वह मिनी से मिलता अवश्य रहता था। अचानक मैंने अपने घर से एक दिन देखा कि रहमत को दो सिपाही पकड़े हुए ले जा रहे थे। रहमत के कुर्ते पर खून के दाग थे और एक सिपाही के हाथ में खून से सना एक छुरा। पूछने पर पता चला कि वसूली के समय किसी व्यक्ति ने रहमत से झूठ बोला और पैसे देने से इनकार कर दिया। बात बढ़ गई और रहमत ने उसे छुरा भोंक दिया।
छुरा मारने के अपराध में रहमत को कई वर्ष की जेल हो गई। धीरे धीरे हम kabuliwala को भूल गए। कितने ही वर्ष बीत गए। उस दिन मिनी का विवाह था। घर में खूब चहल पहल थी कि अचानक kabuliwala मेरे घर आया और मुझे अभिवादन करके एक ओर खड़ा हो गया। उसे पहचानने में मुझे थोड़ा समय लगा। अचानक वह बोला, मैं बच्ची से मिलना चाहता हूँ। मैंने उससे कहा, आज घर में बहुत काम है, किसी से भेंट ना हो पाएगी। मायूस होकर वह बोला, यह अंगूर, बादाम, किशमिश बच्ची के लिए लाया था, उसको दे दीजिएगा। मेरे पैसे देने पर उसने लेने से इनकार कर दिया। फिर बोला, बाबूजी, आपकी लड़की की तरह मेरी भी एक बेटी है। यह कहते हुए उसने अपने कुर्ते की जेब में से एक मैले कागज का टुकड़ा निकालकर सावधानी से उसकी तह खोली। कागज पर रहमत की बेटी के नन्हे हाथों की छाप थी। अपनी बेटी की इसी याद को सीने से लगाए रहमत कलकत्ता की गलियों में सौदा बेचा करता था। यह देखकर मेरा दिल भर आया। मैंने उसी समय मिनी को भीतर से बुलाया। शादी की लाल साड़ी पहने, माथे पर चंदन लगाए, बहु वेश में मिनी लज्जा से मेरे पास आकर खड़ी हो गई। रहमत उसे देख सकपका गया। मुन्नी, ससुराल जा रही है क्या? मिनी अब ससुराल का अर्थ समझती थी, इसलिए शर्मा गई। वह अंदर चली गई। मैंने एक नोट निकालकर रहमत को देते हुए कहा, रहमत, जाओ, तुम भी अपनी लड़की के पास अपने देश चले जाओ। तुम्हारी बेटी भी अब बड़ी हो गई होगी, उसकी भी शादी करनी है ना? गहरी सोच में डूबा रहमत भारी कदमों से।